छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री और रायबरेली के वरिष्ठ पर्यवेक्षक भूपेश बघेल जी मेरे साथ मौजूद हैं। रायबरेली में लगातार नुक्कड़ सभाओं को संबोधित कर रहे हैं, लोगों से मुखातिब हो रहे हैं और वहां से जो रिस्पांस मिल रहा है उसको लेके हम इनसे बातचीत करेंगे और समझेंगे कि क्या रणनीति इनकी है, क्योंकि ये भी लोकसभा चुनाव लड़कर राजनांदगांव से रायबरेली पहुंचे हैं। स्वागत है आपका न्यूज़ नेशन में। हम रायबरेली की सड़कों पे चल रहे हैं, हम देख रहे हैं कि जनसभाओं को संबोधित आप कर रहे हैं। रायबरेली में क्या रणनीति है आपकी?
देखिए, रायबरेली में तो ये गांधी नेहरू परिवार का तो एक पारिवारिक संबंध है सबसे, तो यहाँ तो जनता खुद चुनाव लड़ रही है। हम लोगों को केवल ये है उनके पास जा भर रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि भाई 20 तारीख को मतदान है, राहुल जी तीसरे खाने में उसका पंजा निशान है, उसमें मतदान करना है। तो यहाँ तो अभी डालमऊ में आए थे, ये बोले कि 2004 से लेके सोनिया जी कभी इस ब्लॉक से पिछड़ी नहीं है, सबसे ज़्यादा मतदान, अ, मतों से यहाँ जीतती रही हैं। तो वो इस प्रकार से एक माहौल पूरे क्षेत्र में है, सभी क्षेत्रों में, पांचों विधानसभा में उनका व्यक्तिगत संबंध रहा है। तो <clears throat> हम लोग, अ, का ये सौभाग्य है कि हमको काम करने का मौका मिला और हम लोग यहाँ घूम भी रहे हैं और देख भी रहे हैं कि सोनिया जी ने इस क्षेत्र के लिए क्या-क्या किया है ना, चाहे एम्स की बात हो, चाहे वो रेल कोच की बात हो, बहुत सारी योजनाएं जिससे यहाँ के लोगों को रोजगार भी मिला है ना, चाहे वो पानी की व्यवस्था हो, सिंचाई की व्यवस्था हो, सब सोनिया जी और राजीव जी की देन है। तो ये सब, अ, उपलब्धि देखने का भी मौका मिल रहा है।
खासतौर पे आप चुनाव लड़के आए हैं और हम देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार चुनाव, अ, के मद्देनज़र अटैक गांधी परिवार पे कर रहे हैं, वो पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, वो मंगलसूत्र की बात कर रहे हैं। किस तरीके से इन, अ, आरोपों को आप देख रहे हैं, किस तरीके से जवाब देंगे आप?
देखिए, सबसे पहले 5 तारीख को Congress का घोषणा पत्र खड़गे साहब और राहुल जी ने घो-, जारी किया। दूसरे दिन उनका बयान आया कि ये मुस्लिम लीग का एजेंडा Congress के घोषणा पत्र में है। तो पूरे देश भर के लोगों ने, पहले दिन तो घोषणा पत्र जारी हुआ, बहुत लोगों ने सुन भी लिया था, कुछ लोग के हाथ में लगी तो पढ़ भी लिए थे, लेकिन जैसे प्रधानमंत्री ने जैसे कहा वो सारे लोग घोषणा पत्र खोजना शुरू किए Congress का, पलटने लगे, उसमें मिला ही नहीं। फिर उन्होंने कहा <coughs> मंगलसूत्र आपका लेके बांट देंगे, <coughs> फिर घोषणा पत्र खोजे, मंगलसूत्र भी नहीं है। फिर बोले आपकी भैंस खोल के ले जाएंगे, उसको बांट देंगे, वो भी घोषणा पत्र में नहीं। मतलब प्रधानमंत्री झूठे साबित हो गए। अचानक लोगों को, मतलब प्रधानमंत्री झूठ तो पहले बोलते रहे हैं, लेकिन इस प्रकार से लगातार सरासर झूठ बोलते जा रहे हैं जो चीज है ही नहीं है, तो एकदम से उन पे विश्वास हटा है।
और हमारे घोषणा पत्र का प्रचार खूब हुआ, आम जनता तक पहुंच गया। पहले <clears throat> कई पत्रकार कहते थे कि घोषणा पत्र बहुत अच्छा बना है, लेकिन जनता तक कैसे पहुंचेगा, लेकिन ये काम मोदी जी ने बहुत बढ़िया किया।
मतलब मोदी जी ने आपका काम कर दिया है।
हाँ, मोदी जी ने हमारा खूब प्रचार किया भाई, हमारे घोषणा पत्र का।
लेकिन एक वो कह रहे हैं कि जो है उनको आप लोग गाली दे रहे हैं, अभी कल ही कह रहे हैं कि तुष्टिकरण की राजनीति आप लोग कर रहे हैं, कल उनका भाषण था।
वो तो उसके ही बयानों को, पुरानी बयान की बात नहीं, अभी अभी ताज़ा बयानों को देखेंगे तो उसमें बहुत कॉन्ट्राडिक्ट मिलेगा, विरोधाभास बहुत मिलेगा। कभी मुस्लिम के बारे आरक्षण की बात करेंगे, कभी नहीं करेंगे, कभी विरोध करेंगे। वो क्या बोल रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी के लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि उसके बोलें तो उसके, उसके पक्ष में खड़ा होकर क्या बात करें, क्योंकि लगता मुझे ये है कि उम्र का असर पड़ गया है मोदी जी पर।
लेकिन उम्र का असर पड़ गया है।
जी, अब चौहत्तर पचहत्तर साल के हो रहे हैं तो असर तो दिख रहा है, क्योंकि जो बातें नहीं है वो बात गढ़ गढ़ के बोल रहे हैं।
लेकिन बीजेपी एक वीडियो वायरल कर रही है और उसका कहना है कि मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान की बात करें, रिस्पेक्ट करो, एटम बम उनके पास है। इसका क्या जवाब आप देंगे?
देखिए, यदि पुरानी बात को आप निकाल रहे हैं तो फिर आपको ये भी बात ध्यान रखना पड़ेगा कि अटल बिहारी वाजपेयी बस लेके लाहौर गए थे प्रधानमंत्री के रूप में, और उसके बाद अटैक हुआ था, पाकिस्तान ने अटैक किया था। दूसरी बात, पूर्व उप प्रधानमंत्री लाल कृष्ण आडवाणी जी वो गए थे जिन्ना के मज़ार में चादर चढ़ाने, और उन्होंने जिन्ना को सेकुलर घोषित किया था। तीसरी बात तो इसी प्रधानमंत्री के, आज तक के जितने भी प्रधानमंत्री हुए उसके शपथ ग्रहण में कभी पाकिस्तान का राष्ट्राध्यक्ष नहीं आया, लेकिन बाकायदा उसको न्योता भी दिया और वो यहाँ शरीक भी हुए। और मोदी जी की बात तो और भी आगे है, बिना निमंत्रण के, बिना किसी कार्यक्रम के वो पाकिस्तान चले जाते हैं, बिरयानी खा के आ जाते हैं। तो आप किसकी बात कर रहे हैं? पाकिस्तान का प्रेम आपका ज़्यादा है। आप ही कभी बस में जाते हैं, कभी चादर चढ़ाते हैं, कभी बिरयानी खाते हैं। और जहाँ तक Congress की बात है तो पैंसठ की भी युद्ध हमने जीता और इकहत्तर का युद्ध भी जीता इंदिरा जी के नेतृत्व में, और पाकिस्तान के दो टुकड़े भी किए हम लोगों ने। तो ये
तो ये जी जी तो ये आपका एक बड़ा जवाब आपने दिया है कि पाकिस्तान के दो टुकड़े इंदिरा गांधी जी ने किए,
इंदिरा जी के नेतृत्व में हम लोगों ने किया।
लेकिन वो कह रहे हैं कि हम राम को लाए हैं, हमें आप लाइए, क्या जवाब देंगे आप? बीजेपी नारा चला रही है।
अब ये है कि वो तो अब उसे भगवान कहें, ईश्वर कहें, और सर्वव्यापी हैं राम, तो उसको कौन ला सकता है? वो पहले से हैं, उनके भेजे सब हैं। और तो ये तो अतिरेक ही है कि मतलब आप भगवान से भी बड़े हो गए, ईश्वर से भी बड़े हो गए।
ये कोई मुद्दा चलेगा?
सब लोगों ने नकार दिया इस मुद्दे को। कैसे कोई भगवान को ला सकता है?
तो ये ये अहंकार है भारतीय जनता पार्टी के लोगों का। भगवान को भी ला सकते हैं लोग।
अगर हम बात करें राहुल गांधी की तो आप अपनी जनसभाओं में, नुक्कड़ सभाओं में राहुल गांधी को कहते हैं कि आप सिर्फ सांसद नहीं बनाएंगे, तो क्या बनाएंगे उनको फिर?
सीधी सी बात है, प्रधानमंत्री बनेंगे। इंडिया, इंडिया गठबंधन, ये मेरी व्यक्तिगत राय है।
जी।
मैं शुरू से कहता रहा हूँ कि राहुल जी को आगे आना चाहिए और देश का नेतृत्व करना चाहिए, देश का प्रधानमंत्री बनना चाहिए उसको, क्योंकि उसमें जो समर्पण का भाव जो है वो अद्भुत है।
हम्म।
और जो अभी जो हमारे न्याय पत्र बना है, उसमें जो न्याय यात्रा उन्होंने निकाली, जो चार हज़ार किलोमीटर पैदल चले, भारत जोड़ो यात्रा, न्याय यात्रा जो छः हज़ार किलोमीटर चले, वहाँ से ये न्याय पत्र बना है।
भारत जोड़ो यात्रा, न्याय यात्रा।
और उसको जो व्यक्ति समझा है, जाना है, वही तो लागू कर पाएगा, इसलिए उसको आ, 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 आना चाहिए। ये
लेकिन आप लोग कह रहे हैं कि 400 पार का नारा बीजेपी ने इसलिए दिया है कि हम संविधान बदल देंगे, लेकिन सवाल ये है कि वो खारिज कर रहे हैं कि गुमराह कर रहे हैं आप लोग, क्या जवाब देंगे आप?
अरे दीवारों में लिखा है नारा, अब की बार चार सौ पार, और उसके सांसद उसके मंत्री कह रहे हैं कि हम संविधान बदलेंगे।
हम्म, हम्म,
तो संविधान बदलेंगे तो क्या है? तो सबसे पहली बात है मतदाताओं का जो अधिकार है वो छीनोगे, जो आरक्षण का अधिकार है वो छीनोगे।
हम्म। तो संविधान बचाने के लिए आपको कितना चाहिए?
संविधान बचाने के लिए एब्सोल्यूट मेजॉरिटी चाहिए,
हम्म,
बहुमत की सरकार होना चाहिए, स्थिर सरकार होनी चाहिए। संविधान जो है उसका, उसी संविधान ने तो हमको ये अधिकार दिया हुआ है।
मैं देखता हूँ कि प्रियंका गांधी का बड़ा भरोसा है आपके ऊपर।
जी
प्रियंका गांधी ने और खासतौर पर Congress पार्टी ने आपको रायबरेली में मौका दिया। किशोरी लाल शर्मा जी को चुनावी मैदान में स्मृति ईरानी के सामने उतार दिया गया है और वो कहती हैं कि किशोरी और बीजेपी कह रही है कि किशोरी तो उनके पीए हैं, क्या जवाब देंगे आप?
जी। अब वो तो स्मृति ईरानी के साथ गुगली हो गया।
हम्म,
<laughs> वो तो सोची थी बस राहुल गांधी जी के उतरेंगे तो उसको, उसके आलोचना कर कर के मैं चुनाव लड़ूंगी, और पिछले समय धोखे से जीत भी गई थी। अब अमेठी की जनता पछता रही है, <clears throat> सीधे मुंह बात नहीं करती। तो जो प्यार आ, मैडम से, राहुल जी से, प्रियंका जी से, किशोरी लाल जी से मिलता रहा वो तो मिलता नहीं, वहाँ तो दूध काटते हैं।
हम्म,
<clears throat> तो ये, ये है कि वो तो सोच के बैठी थी राहुल जी आएंगे तो पूरा देश में पूरा मीडिया का अट्रैक्शन होगा। है तो कलाकार बेसिक रूप से, मीडिया में कैसे आना है वो जानती हैं, लेकिन हो गया उनके साथ गुगली।
हम्म, हाँ,
<laughs> किशोरी लाल शर्मा जी पहुंच गए तो बोले क्या करें क्या, कुछ समझ नहीं आ रहा है उनको, तो कुछ कुछ बोले जा रही
तो <clears throat> दोनों खासतौर पे अमेठी की सीट पर प्रियंका जी नहीं लड़ी, तो आपको लगता है किशोरी जी निकाल पाएंगे बिन बिन प्रियंका?
नहीं। प्रियंका जी वहाँ कैंप कर रही हैं, लगातार जा रही हैं।
जी।
कल भी गई थी, कल और जाने वाले हैं, लगातार अभी उनका कार्यक्रम ही बना।
एक और बड़ा महत्वपूर्ण सवाल, अरविंद केजरीवाल को जेल से जमानत मिली है, है ना, और एक मुख्यमंत्री अभी भी हेमंत सोरेन जेल के भीतर है। आपके ऊपर भी तमाम आरोप बीजेपी लगाती रही है और कटघरे में आपको खड़ा करती रहेगी रही है, क्या जवाब आप देंगे? भूपेश बघेल बेबाकी से हमेशा जवाब देते रहे हैं।
देखिए, जब मैं चुनाव लड़ रहा था तब भी ईडी आईटी घूम रही थी और वहाँ छापे डाल रहे थे, लोगों को गिरफ्तार कर रहे थे। जिसको सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दिया था, जिस एफआईआर को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था, उसमें फिर से एफआईआर लॉन्च करके फिर से उन लोगों को गिरफ्तार कर लिए। मतलब ये तो कभी ऐसा नहीं सुना थी भाई, जो हुआ अभी छत्तीसगढ़ में। अभी भी लगातार सब लोगों को परेशानी कर रहे हैं। जैसे मैं रायबरेली आया पता चला और, और भी छापे डाल रहे हैं। तो ये तो बदले के भाव से ये किसी स्तर पे जा सकते हैं।
आप जवाब कैसे देंगे इनको, क्योंकि लगातार
जनता ही जवाब देगी, जनता कूट खड़ी होगी, देख पूरे देश की जनता खड़ी होगी। ईडी आईटी आखिर में ये बताइए, <clears throat> अभी प्रधानमंत्री जी ने कहा कि अडानी अंबानी ने टेम्प, टेंपो में बोरे में भर भर के नोट भेजा, ईडी आईटी उसके यहाँ क्यों नहीं जा रही है?
जी। जी।
क्यों जांच नहीं कर रही है? क्यों प्रधानमंत्री पूछने कब गया, कैसे गया, आपको कैसे जानकारी मिली, क्यों नहीं पूछना चाहिए?
बिल्कुल।
और दूसरी बात यह है कि उनके अपने लोग, जैसे कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के यहाँ से करोड़ों रुपए मिला, जांच हुई, कोई कार्रवाई किए नहीं हुआ। तो आप, आपका इंटरेस्ट मैलाफाइड इंटरेस्ट है, आप केवल चुन चुन के विपक्षियों को ही टारगेट कर रहे हैं। आप यदि निष्पक्ष होते, आप संविधान के आपने शपथ ली है तो जो भी आरोपी है उसके खिलाफ कार्रवाई करते। आप महाराष्ट्र में जाते हैं, आप अजीत पवार के ऊपर सत्तर हजार करोड़ का घोटाला के आरोप लगाए, दूसरे दिन वो हाथ मिलाया, आप उप मुख्यमंत्री बना दिए।
जी।
शारदा चिट फंड आप हिमंत विश्व शर्मा के खिलाफ आप आरोप लगाते हैं, वो देवेंद्र क्या देवेंदु अधिकारी के खिलाफ आरोप लगाते हैं, लेकिन जैसे आपके पार्टी में आते हैं वो बिल्कुल भाजपा कार्यालय में वॉशिंग मशीन लगा हुआ है और उसमें मोदी वॉशिंग पाउडर मिलाते हैं, अब पूरा चकाचक धुल के बाहर आ जाते हैं।
शुभेंदु अधिकारी जी। लेकिन अब ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल, क्योंकि छत्तीसगढ़ से आप आते हैं, आप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, हमने आपके कार्यकाल को देखा है, आपने किसानों का कर्जा माफ़ किया, आपने तमाम ऐसी योजनाएं चलाई, लेकिन आप चुनाव हार गए। आप लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए सबसे आगे आए, जब प्रत्याशी लड़ना नहीं चाहते थे तो आपने कहा नहीं मुझे लड़ना है। राजनांदगांव में आप क्या करने वाले हैं, जीत जीतेंगे तो कैसे जीतने वाले हैं, और पूरे प्रदेश में क्या माहौल रहने वाला है?
देखिए, किसी ने नहीं सोचा था कि छत्तीसगढ़ में Congress की सरकार हट जाएगी, लेकिन ये लोगों के प्रोपेगेंडा में लोग आए और एक एक सीट हम हारते गए और सरकार चली गई। लोगों को विश्वास नहीं हो कि सरकार कैसे चली गई, और हतप्रभ हैं, अभी भी उस बात को विश्वास नहीं कर पा रहे हैं कि हमारी सरकार नहीं है। तो इस बात का मलाल पूरे मतदाताओं को रहा है, चाहे किसान हो, मजदूर हो, महिला हो, नौजवान हो। अभी देखिए स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी स्कूल का रिजल्ट
हाँ।
मतलब ये है कि अड़तालीस जो मेरिट मेरिटोरियस बच्चे हैं उसमें से अट्ठाईस है स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी स्कूल से निकले हुए हैं, जो परसों रिजल्ट आया, मतलब एक तरफा वहाँ के बच्चों ने किया, परफॉर्मेंस दिया। तो सारी योजनाओं का लाभ लोगों को मिला है। अब वो हतप्रभ यही है कि सरकार कैसे चली गई, इस बात का दुख भी है, मलाल भी है और कहीं न कहीं मन में पीड़ा भी है। तो लोकसभा में उसका लाभ हमको मिलेगा और जो हमारी गारंटी, जो न्याय पत्र है उसका भी लाभ, आकर्षण जबरदस्त है। तो दोनों चीज़ मिला के हम छत्तीसगढ़ में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस लोकसभा में करेंगे। उसका जो विधानसभा हारने का जो भरपाई है वो लोकसभा में करेंगे लोग
हम गए थे तो वहाँ पे अभी भी नारा लोग लगाते हैं काका अभी जिंदा है, तो काका कितने मतों से जीतेगा इस बार?
जी। लाखों मतों से जीतेंगे, अच्छा वोटों से जीतेंगे।
कितनी सीटें आ रही हैं?
अधिकांश सीट हम जीतेंगे, कोई सीट नहीं है जिसमें हम कमज़ोर हैं। अच्छे लड़े हैं हमारे सब साथी, कार्यकर्ता अच्छा लड़े हैं, कार्यकर्ता डिमोरलाइज नहीं हो। जैसे नामों की घोषणा हुई उत्साह आ गया लोगों में, बहुत बढ़िया Congress ने कैंडिडेट दिया है। तो चाहे वो कवासी लखमा की बात करें, चाहे हाँ, चाहे वो कांकेर के कैंडिडेट की बात हो, कहीं भी कैंडिडेट हो, सब में भारी उत्साह आया और जो मायूसी थी वो एक झटके में ख़त्म हो गया।
हाँ, बस तो हम रायबरेली की सड़कों पे हैं, भूपेश बघेल जी से हम खास बातचीत कर रहे थे। हमने तमाम मुद्दों पे बात की कि इनकी रणनीति क्या है, मैनिफेस्टो क्या है और ये खुद जहां से आते हैं, क्योंकि छत्तीसगढ़ से ये चुनाव भी लड़ रहे हैं, राजनांदगांव से, हमने उस चुनाव को भी कवर किया था। और जब हमने वहाँ के लोगों से बात की तो वहाँ पे खासतौर पे ग्रामीण इलाकों में लोग ये कहते हुए नजर आए कि काका अभी जिंदा है, तो आ, लेकिन बीजेपी के भी उम्मीदवार वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। अब देखने वाली बात यही होगी कि छत्तीसगढ़ से लेकर रायबरेली तक किस रूप में किस तरीके से Congress का प्रदर्शन रहता है। ग्राउंड जीरो से हम आपको यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि सियासी तापमान देश के सबसे हाई प्रोफाइल लोकसभा सीटों में से एक रायबरेली के भीतर किस रूप में है, किस तरीके का है। हमारे सहयोगी विकास कुमार राय के साथ मोहित राज दुबे, न्यूज़ नेशन, रायबरेली।